नमस्कार, मैं आपका दोस्त कृष्ण भाई प्रजापति और आप देख रहे हैं के एम न्यूज। उत्तर प्रदेश में अभी UP police कांस्टेबल की भर्ती निकाली गई। उसका 17 एवं 18 फरवरी को परीक्षा भी हुई। इस परीक्षा में आखिर कितने लोग बैठे, सरकार ने कितना पैसा इन परीक्षाओं में से कमाया, इसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। और आखिर सरकार इतना पैसा कमाने के बाद इन सारे पैसों का क्या करती है। वहीं देश के ऊपर 173 लाख करोड़ रुपए का विदेशी कर्ज भी है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को शेयर कर देना, बेल आइकन भी दबा लेना, जिससे आने वाली सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। उत्तर प्रदेश पुलिस के द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया और उस नोटिफिकेशन में कहा गया कि हम जो है उत्तर प्रदेश पुलिस के कांस्टेबल पदों पर भर्ती करना चाहते हैं। भर्ती के लिए पदों की जो संख्या रही वो साठ हजार दो सौ चौवालीस पद की जो रिक्तियां थी वो बताई गई। अब उन साठ हजार दो सौ चवालीस पदों को भरने के लिए जो कुल जो आवेदन हुए वो करीब पचास लाख से ऊपर आवेदन किए गए और आवेदन की जो शुल्क जो रखा गया वो रखाया गया पर व्यक्ति पर आवेदक से चार सौ रुपए का। अब आप ये जहन में सोचिए कि 50 लाख से अधिक लोग प्लस चार सौ रुपए के हिसाब से वो आवेदन कर रहे हैं तो सरकार के पास जो कुल जो पैसा जमा हो गया, यदि हम 50 लाख में 400 का गुना कर देते हैं तो करीब दो अरब रुपए सरकार ने एक झटके में उन विद्यार्थियों से, उन आवेदकों से कमा लिया। अब बात करते हैं हम रोजगार की और कितने लोगों को रोजगार मिलेगा। केवल साठ हजार दो सौ चौवालीस, वो भी तब तब किसी प्रकार से भर्ती के ऊपर कोई भी आंच नहीं आती है। तब यदि भर्ती में कोई रिट लग जाती है, कोई पेपर लीक का मामला सामने आ जाए आता है, या भर्ती को कैंसिल कर दिया जाता है या उसे रद्द कर दिया जाता है, तो सरकार ने एक सोची समझी साजिश के तहत करीब दो अरब रुपए इन गरीब किसान के बेटों से कमाया।
अब ये लोग बात करेंगे कि हमने जो है इतने लोगों को रोज़गार देने का कार्य किया। अगर हम इसी भर्ती में से बेरोजगारों की संख्या को खोजने का प्रयास करें तो पता चलता है कि साठ हज़ार दो सौ चवालीस पदों के लिए जो पचास लाख प्लस जो आवेदन किए गए, अगर इसी को हम एक पद के लिए हम मान लें कि पर पद, एक पद पर कितने लोगों ने आवेदन किया तो पता चलता है कि 8,500 प्लस लोग एक पद के लिए 8,500 प्लस लोग लाइन में खड़े हैं। अब बात ये आती है कि अगर ये भर्ती सफल भी हो जाती है तो उसके बाद जो पाँच लाख जो आवेदक थे, जो विद्यार्थी थे, जो कांस्टेबल की तैयारी कर रहे थे, जिन्होंने परीक्षाएँ दी हैं, उनमें से साठ हज़ार दो सौ चवालीस पद अगर काट लिए जाएँ तो बाकी के जो चार लाख चवालीस हज़ार सॉरी चार लाख चालीस हज़ार जो जो विद्यार्थी जो बचेंगे, उनके भविष्य का क्या होगा? क्या शासन या सरकार के द्वारा अगले कुछ महीने में फिर कोई भर्ती की जाएगी? नहीं लगता। आप भी जानते हैं कि ऐसा तो हो नहीं सकता। जब शासन या सरकार के द्वारा अगले पाँच वर्ष तक इस प्रकार की कोई भी स्कीम, कोई भी भर्ती नहीं की जाएगी तो आखिर जो बचे हुए जो बच्चे हैं इस वर्ष के, जो कि इस वर्ष जिन बच्चों ने आवेदन जो किया है, उनमें से जो चार लाख चालीस हज़ार जो बच्चे हैं, उनकी बेरोजगारी का जिम्मेदार कौन होगा? लेकिन सरकार ये कहने में मदमस्त है कि हमने बेरोजगारी को खत्म कर दिया है। भाई, आपके सामने, आंकड़ों के सामने ही अभी आपने जो है चार लाख चालीस हज़ार लोगों को बेरोजगार आपके हिसाब से हो गए। आने वाली पाँच साल में ये आंकड़ा और बढ़ जाएगा। अब बात ये आती है, कुछ ज्ञानचंद, कुछ ध्यानचंद, कुछ भक्त लोग ये कहते हैं कि क्या वो सारे के सारे लोग जो है पुलिस डिपार्टमेंट में ही जाएँगे? तो मैं उनसे बता दूँ, अगर उनको पुलिस डिपार्टमेंट की तैयारी नहीं कर रहे होते तो वो पुलिस डिपार्टमेंट के लिए या UP police कांस्टेबल का पेपर क्यों दे रहे होते? अब यही बात इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के लिए भी लागू होती है, यही बात एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के लिए भी लागू होती है, यही बात आर्मी डिपार्टमेंट के लिए भी लागू होती है, यही बात अचवालय सचिवालय जितनी भी भर्ती प्रक्रिया है, उन सारी प्रक्रियाओं पर यही बात लागू होती है।
अब जो भाई, जो युवा शिक्षा के क्षेत्र में तैयारियाँ कर रहे हैं, वो शिक्षा के क्षेत्र में जाते हैं। जो टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में तैयारी कर रहे हैं, वो टेक्नोलॉजी में के क्षेत्र में जाते हैं। लेकिन आज बेरोजगारी इस चरम पर पहुँच गई है कि एक पद को पाने के लिए हज़ारों, यानी दसों हज़ारों व्यक्ति उसकी लाइन में लगे होते हैं। क्या ये बेरोजगारी आपको दिखाई नहीं देती? आप इकोनॉमी की बात करते हैं, आप विश्वगुरु की बात करते हैं, क्या आप ये बात नहीं करते कि इतना धन, इतना पैसा इन बच्चों से आवेदन के रूप में कमाने के बाद भी आखिर भारत।